उत्तर प्रदेश में अभी से विधान सबाद चुनाव को लेके तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। चुनाव से पहले बीजेपी दलितों को साधने की कोशिश में जुटी है। इसी बीश लखनव में अम्बेट कर समारक बनाने का फैसला भी ले लिया किया। उत्तर प्रदेश की विधान सबा चुनाव से पहले बीजेपी ने दलित वोट बैंक को साधने के लिए एक और बड़ा फैसला किया है। बताया जा रहा है कि ये निया समारक दलितों की लाबबंदी के लिए काफी एहम है। बिजेपी अब लखनों में अमबेटकर समारक बनाएगी। कैबिनेट की बैठव में सीम योगी ने समारक के लिए जमीन को मंजूरी दे दी है। राष्ट्रपती रामनात कोविन 29 जून को लोगभवन सबागार में इसका श्रिलानियास करेंगे। सेंटर में बाबा साहिब के 25 फूट की प्रतीमा भी लगाए जाएगी। सरकार की मनशा इस बात को लेकर भी है एक रिसर्च सेंटर भी बने। ताकि स्टूडेंट्स को भारत रत्न बाबा साहिब भीमरा और अमबेटकर के जीवन पर रिसर्च कर सकें। इधर यूपी में अपराधियों पर नकेल कसने के लिए योगी सरकार एक के बाद एक पैसले ले रही है पिछले डेड़ साल में यूपी सरकार में माफियाओं के करीब बार 1128 करोड की संपत्ति को जब्त किया है। उत्तर प्रदेश को पुरीतरे से माफिया मुक्त बनाने के लिए योगी सरकार लगातार ताबर तोड कारवाई कर रही है। गई कारवाई में आप तक 204 शेस्त लाइसेंस भी निरस्त किये गए हैं। सबको लगाना है। मिलकर साथ समस्दारी से कोरोना को हराना है। परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार राद दस बजे टीवी नाइन भारत वर्ष पर। सबक्राई पर। झाल झाल